आज का फर्स्ट प्रश्न है कि खारा का विलोम क्या होता है? खोटा, पारा, लेटा या बैठा। तो खारा का विलोम शब्द जो होता है दोस्तों वह खोटा होता है, जिसे हम साधारण भाषा में कहते हैं खारा खोटा सुना देना। तो खारा का विलोम शब्द खोटा इसका राइट आंसर हो जाएगा। आप अपना आंसर टाइप जरूर करते चलिएगा दोस्तों, इससे पता चलेगा कि आपकी तैयारी कैसी चल रही है। और यहाँ प्रश्न है कि ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित रचना इनमें से कौन है? उर्वशी, रेणुका, कुरुक्षेत्र या डी है, इनमें से कोई नहीं। तो आपको बताना है ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित रचना इनमें से कौन सा है। तो अब तक आपका आंसर भी आ चुका होगा। जो भी दोस्त ऑप्शन नंबर ए को बताए उनका बिल्कुल ही सही आंसर हो जाएगा उर्वशी। समाज का विशेषण क्या होगा? सामाजिक, सामाजिक, समायोग्य और असामाजिक। तो समाज का जब विशेषण कहेगा तो विशेषण के बारे में जान लेते हैं। विशेषण चार प्रकार के होते हैं, objective के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। और समाज का जो विशेषण होता है वह सामाजिक होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर जो ए है वह सही आंसर हो जाएगा सामाजिक। ठीक, नेक्स्ट प्रश्न के विद्यालय का सही संधि विच्छेद क्या होता है? तो अब तक आपका आंसर भी आ चुका होगा कि विद्यालय का सही आंसर क्या होगा। तो इसका जो सही आंसर होगा विद्या जोड़ आलय, यानी कि ऑप्शन नंबर जो बी है वह सही आंसर हो जाएगा, विद्या जोड़ आलय इसका सही आंसर हो जाएगा। और यहाँ प्रश्न है कि घुटने टेकना मुहावरे का अर्थ क्या हो, होता है? काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों कि घुटने टेकना मुहावरे का अर्थ क्या होता है। तो इसका राइट आंसर होगा हार मानना, यानी कि ऑप्शन नंबर जो ए है वह सही आंसर हो जाएगा। संपूर्ण क्रांति के रचनाकार कौन है? काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों कि संपूर्ण क्रांति के रचनाकार कौन हैं। तो जे कृष्णमूर्ति, भगत सिंह, जयप्रकाश नारायण और डी है, इनमें से कोई नहीं। तो आपको बताना है संपूर्ण क्रांति के रचनाकार कौन है। तो जयप्रकाश नारायण, इनका ऑप्शन में जो सी है वह सही आंसर हो जाएगा। और जे कृष्णमूर्ति के बारे में बात करें तो ये शिक्षा पाठ के लेखक हैं और भगत सिंह तो जानते ही हैं, एक लेख और एक पत्र के लेखक हैं। सभी ऑप्शन को इसलिए बताया जा रहा है ताकि इससे बाहर अब एक भी प्रश्नोत्तर न आए, यही हमारा हंड्रेड परसेंट प्रयास रहेगा। और यहाँ प्रश्न है कि उदंड का विलोम शब्द क्या होता है? विनम्र, खुखार, कठोर या कर्कश। तो उदंड का सही जो विलोम होगा दोस्तों, अब तक आपका आंसर भी आ जाना चाहिए, उदंड का विनम्र हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर जो ए है वह सही आंसर हो जाएगा। कोमल का कठोर हो जाएगा, याद रखिएगा, यानी कि A is the right answer for this question. और यहाँ प्रश्न है कि उसने कहा था किस प्रकार की कहानी है। काफ़ी vvi प्रश्न है दोस्तों कि उसने कहा था किस प्रकार की कहानी है। तो अब तक आपका आंसर भी आ जाना चाहिए कि यह एक प्रकार का क्रम प्रधान है, यानी कि ऑप्शन नंबर जो बी है वह सही आंसर के साथ इसका राइट आंसर हो जाएगा।
तो चलिए नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं और यहाँ पे प्रश्न को देख लेते हैं कि बातचीत शीर्षक निबंध के निबंधकार कौन है। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों, ये पार्ट नंबर वन है बातचीत, जिनके निबंधकार हैं बालकृष्ण भट्ट जी, यानी कि ऑप्शन नंबर जो बी है वह सही आंसर हो जाएगा। और बात करें नामवर सिंह के बारे में, तो नामवर सिंह के द्वारा जो पाठ लिखा गया है वह प्रगति और समाज है। और जे कृष्णमूर्ति के द्वारा हम बताए थे कि शिक्षा पाठ को लिखे हैं जे कृष्णमूर्ति जी, और, और उदय प्रकाश के द्वारा जो पाठ लिखा गया है वह तिरिछ पाठ लिखा गया है, याद रखिएगा। तिरिछ पाठ उदय प्रकाश, जे कृष्णमूर्ति के द्वारा शिक्षा पाठ और नामवर सिंह के द्वारा प्रगति और समाज और बालकृष्ण भट्ट के द्वारा बातचीत, यानी कि ऑप्शन नंबर जो बी है वह सही आंसर हो जाएगा। तो चलिए नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। और यहाँ प्रश्न की आनंदित में कौन सा प्रत्यय है, तो हम प्रत्यय में बताए थे कि जिसका अंतिम पद प्रधान हो वही उसका प्रत्यय होता है। तो आनंदित यानी कि यहाँ पे जो प्रत्यय लगा है दोस्तों, अब तक आपका आंसर भी आ जाना चाहिए। इसमें आनंद तो एक प्रकार का शब्द होता है आनंद, तो इसमें, इसमें हर्षई से यहाँ पे ई है तो ई और तो इत इसमें उपसर्ग है, यानी कि ऑप्शन नंबर जो बी है वह सही आंसर हो जाएगा। इसमें तो में हलंत नहीं रहेगा दोस्तों, तो बी के साथ इसका राइट आंसर हो जाएगा। और तुलसीदास के दीक्षा गुरु कौन थे? आप बस अंत तक जो बने रहिएगा दोस्तों, क्योंकि सेशन बहुत ही अच्छा होने वाला है। इससे बाहर अब कोई भी प्रश्न होता है इस सीरीज के बाहर नहीं जाएगा। और यहाँ पे तुलसीदास के दीक्षा गुरु कौन थे आपको बताना है, तो नरह नरहरिदास जी थे, यानी कि ऑप्शन नंबर जो बी है वह सही आंसर हो जाएगा। तो चलिए नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। और यहाँ पे जो प्रश्न आप देख रहे हैं कि फौजी वहाँ लड़ने के लिए हैं, वे भाग नहीं सकते, जो फौज छोड़कर भागता है उसे गोली मार दी जाती है, उपयुक्त उदाहरण किस पाठ से लिया गया है? तो जब पाठ पढ़े होंगे सिपाही की माँ, तो उसमें ही ऐसा यह कथन कहा गया है कि जो फौजी वहाँ लड़ने के लिए हैं वे भाग नहीं सकते, जो फौज छोड़कर भागता है उसे गोली मार दी जाती है। और यह जो पंक्ति लिया गया है यह सिपाही की माँ, यानी कि ऑप्शन नंबर जो ए है वह सही आंसर हो जाएगा दोस्तों। तो चलिए नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। और आजकल कौन सा समास है, काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों कि आजकल, आजकल कौन सा समास है, तो इसमें दोनों को जब अलग कर देंगे करेंगे तो आज हो जाएगा प्लस कल, तो यहाँ पे दोनों पद, पद प्रधान है, तो दोनों पद किसमें प्रधान होता है, द्वंद्व समास में ही, यानी कि ऑप्शन नंबर जो डी है वह सही आंसर हो जाएगा दोस्तों। तो चलिए नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। और ये प्रश्न देखते ही आपका आंसर आ गया होगा कि सूर सागर के कवि कौन है। तो हम आपको बताए थे कि इनके नाम से ही वह कवि का नाम है, तो सूरदास, यानी कि सूर सागर के कवि हैं सूरदास, यानी कि ऑप्शन नंबर जो बी है वह सही आंसर हो जाएगा दोस्तों। आप अपना आंसर जरूर टाइप करते चलिएगा दोस्तों, इससे पता चलेगा कि आपकी तैयारी कैसी हो रही है, यानी कि हमारी जो उम्मीदें हैं आपकी तैयारी बहुत ही मजबूत हो गई होंगी अभी तक, क्योंकि बोर्ड एग्जाम बहुत ही नज़दीक है।
पंचवटी कौन सा समास है? काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों। पंचवटी, यहाँ पे पंचवटी कहने का अर्थ है इसमें प्रथम पद संख्यावाचक है, यानी कि पांच का बोध हो रहा है। तो पांच का बोध हम किसे बताए थे? तो द्विगु समास में बताए थे, यानी कि प्रथम पद संख्यावाचक होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर जो सी है वह राइट आंसर हो जाएगा। और द्वंद्व समास में बताए थे कि दोनों पद प्रधान होगा, जैसे माता पिता, भाई बहन, ये सभी द्वंद्व समास के उदाहरण होते हैं। खून पसीना एक करना मुहावरे का अर्थ क्या होता है? काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों कि खून पसीना एक करना, इसका जो सही आंसर होना चाहिए वह बहुत परिश्रम करना, यानी कि जो बी है वह सही आंसर हो जाएगा। मलयज्ञ की रचना इनमें से कौन सी रचना है जो कि मलयज्ञ की नहीं है? तो यहाँ पे जो न आने वाला कल भी है और बलकम बकलम खुद ये भी है और सदियों का संताप ये भी है, लेकिन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा जो कि मलयज्ञ की रचना नहीं है, यानी कि यहाँ पे रचना भी नहीं दिया गया है, यानी कि डी के साथ इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो चलिए नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। और यहाँ पर प्रश्न है कि उपवास में कौन सा उपसर्ग है? काफ़ी भी प्रश्न है दोस्तों कि उपवास में कौन सा उपसर्ग है। तो उपसर्ग में आपको बताए थे कि इसमें प्रथम पद प्रधान होता है, दूसरा पद एक शब्द होता है, तो वास तो एक प्रकार का शब्द है, लेकिन यहाँ पे उप उपसर्ग लगा हुआ है, यानी कि ऑप्शन नंबर जो ए है वह सही आंसर हो जाएगा दोस्तों। तो चलिए नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। और यहाँ प्रश्न है कि सकार, सकार का विलोम शब्द क्या होता है? काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों कि सकार का विलोम शब्द क्या होगा। तो सकार का जो विलोम शब्द होता है दोस्तों वह इसका निराकार हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर जो ए है वह सही आंसर हो जाएगा। अगर आपको पीडीएफ की ज़रूरत हो, किसी प्रकार की पीडीएफ की, तो वह Teligram के ग्रुप का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया जाएगा, उसे आप पीडीएफ को डाउनलोड करके आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। अगर इसका भी पीडीएफ चाहते हैं, पीडीएफ इस हिंदी जो सेशन हो रही है इसका पीडीएफ जान चाहते हैं तो आपको Teligram पर अपलोड किया हुआ मिल जाएगा, तो आप उसे डाउनलोड करके प्रैक्टिस करते रहिएगा दोस्तों, क्योंकि practice is the key of success. अगर आप डेली प्रैक्टिस करते हैं तो आपको कोई नहीं हरा सकता है दुनिया में, कोई नहीं। हाथ पैर कौन सा समास है? तो हम बताए थे कि दोनों पद इसमें प्रधान होता है, तो हाथ भी प्रधान है और पैर भी प्रधान है, तो ये तो द्वंद्व समास के साथ इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये जो है वह सही आंसर हो जाएगा। कामचोर कौन सा समास है? काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों कि कामचोर कौन सा समास है। तो कामचोर जो होता है दोस्तों वह तत्पुरुष समास की इसका राइट आंसर हो जाएगा। बहुव्रीहि समास में क्या होता है कि इसमें अलग से अन्य पद प्रधान होता है, जैसे त्रिलोकी यानी कि तीनों लोकों के मालिक को शंकर कहा जाता है, जिसे शंकर यह अलग से पद प्रधान है। अव्ययी भाव का एक धाकड़ उदाहरण होता है यथाशक्ति, याद रखिएगा यथाशक्ति अव्ययी भाव का सबसे महत्वपूर्ण उदाहरण होता है। तो ऑप्शन नंबर जो बी है वह सही आंसर हो जाएगा। आत्मा का विशेषण क्या होगा? तो आत्मा का जो सही विशेषण होता है दोस्तों वह आत्मीय होगा, यानी कि ऑप्शन नंबर जो बी है वह सही आंसर के साथ इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो चलिए नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं।
और यहाँ पे प्रश्न है कि नवन का संधि विच्छेद क्या होगा? तो आपको बता दें कि ये अयादि संधि का उदाहरण होता है नवन। जब अ का बोध होगा नवन तो उसमें एकले का बोध होगा, यानी कि ने जोड़ अन, ने जोड़ अन हो जाएगा, ठीक। अगर यहाँ पे नावन रहता, नावन, ना अवन, नावन रहता तो यहाँ पे डबल एकरे का बोध होता, ने जोड़ अन। तो यहाँ पे किस ऑप्शन में है ने जोड़ अन, यानी कि ऑप्शन नंबर जो ए है वह सही आंसर के साथ इसका राइट आंसर हो जाएगा। याद रखिएगा ऑप्शन नंबर जो ए है सही आंसर हो जाएगा। जिसने गुरु से दीक्षा ली हो उसे एक शब्द में क्या कहते हैं? तो जिसने भी गुरु से दीक्षा ली हो उसे दीक्षित कहेंगे, यानी कि ऑप्शन नंबर जो बी है वह सही आंसर हो जाएगा। और निंदा का विलोम शब्द क्या होगा? तो निंदा का जो विलोम शब्द होता है, निंदा यानी कि उसको खराब शब्द कहना, यानी कि निंदा करना, यानी कि उसका विलोम शब्द होगा प्रशंसा करना, यानी कि इसका उल्टा पूछा है तो उल्टा प्रशंसा करना इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। तो चलिए नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। और यहाँ पे प्रश्न है कि हार जीत कविता किस कविता संग्रह से ली गई है? काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों कि हार जीत कविता किस कविता संग्रह से ली गई है। तो इसका राइट आंसर कहीं नहीं वहीं से लिया गया है, यानी कि ए जो है उसका सही आंसर हो जाएगा। यहाँ पे लंबोदर लिखना चाहिए तो लंबोदर लसबोदर यहाँ पे लिख दिया है, लेकिन यहाँ पे लंबोदर है। लंबोदर कौन सा समास है? तो हम आपको बताए थे जिनका अन्य पद निकलता है वह बहुव्रीहि समास के साथ इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर जो सी है वह राइट आंसर हो जाएगा। लंबोदर किसे बोलते हैं? तो आप जानते ही हैं गजानन या लबोन लंबोदर ये सभी गणेश को बोला जाता है, तो सी के साथ इसका राइट आंसर हो जाएगा। निम्ना निम्न निम्नांकित उदाहरण किस पाठ से लिया गया है? तो यहाँ पे वह पाठ नहीं दर्शाया गया है, तो इस प्रश्न को छोड़ देते हैं, ठीक। और यहाँ प्रश्न है कि धरती का विलोम क्या होता है? तो धरती का जो विलोम होता है दोस्तों वह पाताल होता है। धरती सॉरी धरती का धरती तो जाहिर सी बात है वह पाताल के साथ इसका राइट आंसर नहीं होगा, अगर पर्यायवाची रहता तो हो जाता, लेकिन धरती का आकाश हो जाएगा, यानी कि ये जो है वह सही आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे जो प्रश्न आप देख रहे हैं कि निश्चय का संधि विच्छेद क्या करें, संधि विच्छेद करें सॉरी, तो निश्चय का संधि विच्छेद जो होगा इसमें तो ये तो विसर्ग संधि का उदाहरण होता है। तो यहाँ पे विसर्ग संधि किस ऑप्शन में है आपको मालूम अब तक हो गया होगा कि निश्चोड़ चय इसका सही आंसर हो जाएगा। निश्चय का सही संधि विच्छेद ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। उद्घाटन का सही संधि विच्छेद करें तो यहाँ पे उत तो में हलंत रहेगा, उत जोड़ घाटन, उद्घाटन इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर जो सी है वह सही आंसर के साथ इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो चलिए नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। और यहाँ पे प्रश्न है कि जन जन का चेहरा एक शीर्षक कविता के कवि कौन है? तो जन जन के चेहरा एक शीर्षक कविता के जो कवि हैं गजानन माधव मुक्तिबोध जी हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर जो बी है वह सही आंसर हो जाएगा। और बात करें ज्ञानेंद्र पति जी के बारे में तो इनका के द्वारा इनके जो के द्वारा जो पाठ लिखा गया है वह गांव का घर हो जाएगा, गांव का घर ज्ञानेंद्र पति के द्वारा के द्वारा। और जो नामवर सिंह हैं इनके द्वारा जो पाठ लिखा गया है दोस्तों, इनके द्वारा जो पाठ लिखा गया है वह प्रगति और समाज है। और अशोक वाजपेयी के द्वारा जो पाठ लिखा गया है वह हार जीत पाठ लिखा गया है। और भूषण किस काल के कवि माने जाते हैं? काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों, तो ये रीति काल के कवि माने जाते हैं। और यहाँ प्रश्न है कि देवता का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? तो देवता का जो पर्यायवाची शब्द होता है दोस्तों वह पुरुषोत्तम हो जाएगा, बी। आपे से बाहर होना मुहावरे का अर्थ क्या होता है? तो इसका जो सही अर्थ होगा वह बहुत क्रोधित होना, यानी कि ऑप्शन नंबर जो सी है वह सही आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे प्रश्न है कि अवल का अंधा, अवल का अंधा मुहावरे का अर्थ क्या होता है? तो अवल का अंधा मुहावरे का जो सही अर्थ होता है वह मूर्ख होना हो जाएगा, बी जो है यह सही आंसर हो जाएगा। और तुलसीदास किस काल के कवि माने जाते हैं? तो तुलसीदास जो थे वह भक्ति काल के कवि माने जाते हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर जो ए है वह सही आंसर के साथ इसका राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे बात करें कि जगन्नाथ का सही संधि विच्छेद क्या होता है, तो इसमें त में हलंत रहेगा, तो यहाँ पे किसी भी ऑप्शन में यहाँ पे त में हलंत नहीं है, लेकिन जगत जोड़नाथ यानी कि ऑप्शन नंबर जो ए में है वह सही आंसर के साथ इसका राइट आंसर हो जाएगा। वैध का विलोम क्या होगा? तो वैध का अवैध हो जाएगा, यानी कि बी जो है वह सही आंसर हो जाएगा। तो चलिए नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। और यहाँ पे जो प्रश्न आप देख रहे हैं कि ज्ञात का विलोम शब्द क्या होगा, तो ज्ञात का अज्ञात हो जाएगा, जाहिर सी बात है, ऑप्शन नंबर जो बी है वह सही आंसर हो जाएगा। कड़बक किनकी रचना है? तो कड़बक जो रचना है दोस्तों वह रचना है मलिक मोहम्मद जायसी जी, यानी कि बी जो है यह राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे प्रश्न है कि गांव का घर शीर्षक कविता किस कविता संग्रह की है? तो इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों वह संशयात्मा है, यानी कि ऑप्शन नंबर जो सी है वह सही आंसर हो जाएगा। रोज कहानी के कहानीकार कौन है? तो रोज रोज पाठ के जो लेख के लेखक हैं वह सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन यज्ञ जी हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर जो ए है वह सही आंसर हो जाएगा। और मोहन राकेश के द्वारा जो पाठ लिखा गया है वह सिपाही की माँ। और बालकृष्ण भट्ट की बात करें तो बातचीत। और मलयज्ञ के द्वारा जो पाठ लिखा गया है तो यह जो पाठ लिखा गया है मलयज्ञ के द्वारा तो हंसते हुए मेरा अकेलापन याद रखिएगा। और यहाँ पे पृथ्वी का पर्यायवाची शब्द पूछा है, तो पृथ्वी का जो सही पर्यायवाची शब्द होता है वह भूमि के साथ इसका राइट आंसर हो जाएगा। आकाश का पाताल हो जाएगा और पृथ्वी का भूमि।
अपना उल्लू सीधी कर, सीधा करना मुहावरे का अर्थ क्या होता है? तो अपना उल्लू सीधा करना मुहावरे का जो सही अर्थ होगा वह अपना काम निकलवाना होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर जो बी है वह सही आंसर के साथ इसका राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ प्रश्न है कि रघुवीर सहाय का जन्म स्थान कहाँ है? तो इनका जो जन्म हुआ था दोस्तों, इनका जन्म लखनऊ में हुआ था, लखनऊ उत्तर प्रदेश में, यूपी में। और मालती के पति का क्या नाम था? काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों कि मालती के पति का नाम क्या था? तो इनके जो पति थे उनका जो नाम था वह महेश्वर था। रंगून कहाँ स्थित है? तो रंगून यह बारमा में स्थित है, यानी कि बी जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे प्रश्न है कि उसने कहा था कहानी के नायक कौन है? तो उसने कहा था इस कहानी के जो मुख्य नायक हैं वह लहना सिंह हैं। और भारत का विशेषण क्या होगा? तो भारत का विशेषण भारतीय हो, हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर जो ए है वह सही आंसर के साथ इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों इस प्रकार से इस महत्वपूर्ण सेशन को यहीं पे ख़त्म करते हैं। अगर ये सेशन आपको अच्छी लगी हो तो इसे एक लाइक जरूर कीजिएगा दोस्तों, और चैनल पर नए जुड़े हों तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए इतना ही, थैंक यू.